Hello, welcome to dark night tarot. तो आज मैं जिस टॉपिक पर रीडिंग कर रही हूँ वो है who is coming towards you, आपकी तरफ कौन आ रहा है, ठीक है। इस रिलेशन, आपकी लव लाइफ में आपकी तरफ कौन इंटरेस्ट ले रहा है, कौन आपकी तरफ आ रहा है। वीडियो को लाइक कर दिया करें, इससे मुझे सपोर्ट मिलती है। मेरी सारी रीडिंग टाइमलेस होती है, जब भी आपके सामने आपसे रेजोनेट कर सकती है। मैं किसी भी स्पेसिफिक जेंडर की रीडिंग नहीं करती। अगर आप लड़की हैं तो इसे अपने तरीके से देखें और अगर आप लड़की हैं तो इसे अपने तरीके से देखें। Who is coming towards you, आपकी तरफ कौन आ रहा है। मेडिटेट करें, मेरे व्यूअर की तरफ कौन आ रहा है, मेरे व्यूअर की लाइफ में कौन आ रहा है। Who is coming in your life? King of Pentacle, कोई स्टेबल ऑफर, ठीक है, कोई स्टेबल पर्सन, कोई स्टेबल ऑफर, लेकिन ये जो कुछ भी है कोई स्टेबिलिटी है, ठीक है, जो आपकी तरफ मूव कर रही है, किसी स्टेबिलिटी, ऐसा हो सकता है मैरिज प्रपोजल भी हो सकता है यहाँ पर ये, ठीक है, कमिटमेंट भी हो सकती है। लेकिन ये जो भी पर्सन है आपकी तरफ या जो भी आपकी लाइफ में इन जो रिलेशनशिप या जो सिचुएशन एंटर करने वाली है वो एक लॉन्ग टर्म को लीड करेगी, ठीक है, मतलब एक एक लॉन्ग टर्म बेस होगी वो चीज़। अगर आप इधर एफर्ट करेंगे, काम करेंगे इस कनेक्शन पे, तो इधर आपका फ्यूचर है। ये प्रपोजल भी हो सकता है, मैरिज प्रपोजल भी हो सकता है, ये रिलेशनशिप के लिए भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन जो भी पर्सन है मेच्योर है, स्टेबल है, ग्राउंडेड पर्सन है, मेल है या फीमेल है, एक प्रोवाइडर है, ठीक है, मेच्योर पर्सन है। जो आपने पास्ट में जिन चीज़ों को डील करा वैसा कुछ भी नहीं है, ये एक स्ट्रॉन्ग पर्सन है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी वाला। आपकी लाइफ में कौन आ रहा है? बैलेंस, टेम्परेंस की एनर्जी है। सबसे पहले तो आपकी लाइफ में जो इम्बैलेंस एनर्जी है वो पास्ट कुछ ख़त्म हुआ है, पास्ट सिचुएशन कुछ एंड हुई है, पास्ट कुछ कार्मिक चीज़ें एंड हुई हैं, लेकिन इस टाइम फ्रेम पे आपने कुछ, आपके जब कुछ एंडिंग्स हुई हैं आपकी ज़िंदगी में, ठीक है, वो चाहे जैसी भी थी, आपको कितनी ही पसंद क्यों ना हो, कितनी ही नेगेटिव क्यों ना हो आपकी लाइफ की, लेकिन कुछ एंडिंग्स हुई हैं, डेथ हुई है, एक ट्रांसफॉर्मेशन, एक एंडिंग हुई है, एक फेज़ की एंडिंग हुई है लाइफ में। एक, एक फेज़ आपने एक फेज़ में बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी को देखा, उसके बाद वो फेज़ ख़त्म हो चुका है। अब न्यू, एक न्यू चैप्टर है आपकी ज़िंदगी का जो आपकी लाइफ में अब बैलेंस लेकर आएगा, ठीक है। ऐसा हो सकता है पास्ट में आपने जो भी रिलेशनशिप देखे उसके अंदर बैलेंस नहीं था, जो आप डिजर्व करते हैं आपको वो नहीं दिया गया, ठीक है, लेकिन अब सिचुएशन ऐसी है कि बैलेंस आ रहा है, स्टेबिलिटी आ रही है, ठीक है। सक्सेसफुल कनेक्शन रहेगा, जो भी आपकी लाइफ में कनेक्शन अब बनने जा रहा है वो एक सक्सेसफुल कनेक्शन है, ठीक है। उसमें बैलेंस होगा, उसमें आप दोनों एक दूसरे को अप्रिशिएट करेंगे, आप दोनों के बीच एक बॉन्ड बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है। जो अब सिचुएशन आप लोग की लाइफ में डेवलप होने वाली है, जो सिचुएशन, जो रिलेशनशिप, जो पर्सन, जो आपकी लाइफ में अब कनेक्शन स्टार्ट होगा, वो आपकी ज़िंदगी में सक्सेस भी देगा, बैलेंस भी देगा, आप लोग को आ, आपके पार्टनर अप्रिशिएट भी करेंगे, ठीक है। जो आपके अंदर एबिलिटीज़ हैं, अगर ये आपके पास रिलेशनशिप ऐसे रहे हो सकते हैं जिनमें आपको समझा नहीं गया, लेकिन ये जो भी पर्सन है बैलेंस लेकर आएगा और एक अप, आपके लिए जो है ना एक पॉजिटिव थॉट रखेगा, बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं रहेगा, एक बैलेंस अप्रोच रखेगा, ठीक है। हार्ड वर्किंग पर्सन है, काम करेगा रिलेशनशिप में, मतलब कि ये सिचुएशन, ये रिलेशनशिप में जितना काम करना चाहिए सामने वाले पर्सन को, तो वो अपना हिस्से का काम ज़रूर करेगा इस रिश्ते में, ठीक है। अगर आपने पास में अपनी ज़िंदगी में ऐसे सिचुएशन, ऐसे कनेक्शंस को देखा है जो सामने वाले ने इतनी एफर्ट नहीं डाली, लेकिन अब जो एक आपकी लाइफ में एक फ़ेज़ स्टार्ट होगा वो बहुत बैलेंस होगा और हार्ड वर्किंग पर्सन होगा, वर्क करेगा इस रिश्ते में, ठीक है। ये वैसे भी एक, एक, एक बाय नेचर ये पर्सन हार्ड वर्किंग है, काम करता है तो बहुत ज़्यादा दिल से करता है। अगर मतलब कि एक बार बस फोकस चेंज हो जाए इस पर्सन का, फिर ये वर्क करना जानता है, ठीक है। सिचुएशन को कैसे वर्क कराना है इसको पता है। तो आपको इतनी आपको इतनी एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं, शायद अपने पास में बहुत ज़्यादा एफर्ट करिए अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में, अपने रिलेशनशिप्स में, तो अब इतनी एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है आपको। हायरोफेंट कोई ऑर्थोडॉक्स फैमिली से बिलोंग कर सकता है, इसकी फैमिली बहुत रिलीजियस हो सकती है, बहुत ज़्यादा इसकी फैमिली में एक जैसे कायदे कानून हो सकते हैं उनको फॉलो करता है। तो ये बस इतना चाहेगा कि आप भी उन्हीं के साथ चलें, फैमिली को लेकर चलने वाला इंसान होगा, सबको अपनी कम्युनिटी को सबको जोड़ कर रखने वाला इंसान होगा। ये जो भी पर्सन होगा बहुत बैलेंस है, ठीक है। और अगर इस पर्सन की कोई डार्क साइड भी रही है, ठीक है, अगर कुछ नेगेटिविटी भी रही है, तो आपसे अपना पास्ट हाइड करेगा ये पर्सन। मैं आपको बता दूं, अपने पास्ट, ये अपना पास्ट बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करेगा। सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, ठीक है, ये अपना पास्ट हाइड करेगा, आप के साथ ही अपने पास्ट पे डिस्कस करना नहीं चाहेगा, ये वो पर्सन है, ठीक है। हम्म स्टेबिलिटी, ग्राउंडेड एनर्जी, क्योंकि इस पर्सन को ऐसा लगेगा इसका पास्ट इसकी लाइफ की स्टेबिलिटी डिस्टर्ब करेगा, तो ये ऐसा हो सकता है अपने पास पास्ट को हाइड रखे। द वर्ल्ड, एक न्यू फेज स्टार्ट होने जा रहा है आपकी लाइफ में, जिसमें मैरिज कमिटमेंट भी मिल सकती है। मैंने कहा ना स्टार्टिंग से ही आपको कोई स्टेबल प्रपोजल भी हो सकता है, मैरिज कमिटमेंट का प्रपोजल भी हो सकता है जो आपकी तरफ अब आ रहा है, ठीक है। मैरिज के लिए, रिलेशनशिप के लिए, आप अगर यहाँ पर कमिटमेंट के लिए वेट कर रहे थे तो कोई कमिटमेंट ऑफर हो सकता है जो आपकी लाइफ में आने वाला है, जो स्टेबिलिटी, ग्राउंडेड एनर्जी। मुझे इसमें आप खुश लग लग रहे हैं, चाहे अब ये आपकी मर्जी का ऑफर है जहाँ से आप चाहते थे वहाँ से ऑफर आ रहा है, या वहाँ से आ रहा है जहाँ से आपको आ, आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि कोई बिल्कुल ही अननोन पर्सन आ रहा है, लेकिन जो भी पर्सन आ रहा है ना, ये आपकी कंप्लीट सॉरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा, ठीक है, कंप्लीट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा ये आपकी कंप्लीट, ये आपको एक्सेप्ट करेगा कम्प्लीटली। जैसे आ, एक रिजेक्शन वाला फेस जो आपने फेस करा, जो एक वैल्यू ना देना, डिसरिस्पेक्टफुल नेचर, लेकिन इस पर्सन का नेचर मेच्योर है ये पर्सन। और अगर ये कुछ लोगों की लाइफ में ऐसे भी लोग हो सकते हैं जो इन लोगों को पहले ही पास में एक्सपीरियंस कर चुके हैं, तो लेकिन अब जो एक फेज स्टार्ट होगा वो बैलेंस स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। एक तकदीर, एक नसीब आपको अपनी लाइफ में एक बैलेंस रिलेशनशिप देने वाली है, जो आपको अपनी ज़िंदगी में एक बैलेंस लव लाइफ जीने का मौका देगी, ठीक है। लेकिन पास्ट पे बात करेंगे, कुछ है ये पर्सन जो हाइड करेगा, और वो यूं हाइड करेगा इसलिए नहीं कि आपसे हाइड करना है, इसलिए कि इस कनेक्शन की स्टेबिलिटी ख़राब ना हो, ठीक है। ये इसलिए हाइड करेगा, कुछ ना कुछ छुपाएगा, लेकिन वो चीज़ छुपाएगा जो इस रिश्ते की बुनियाद को कमज़ोर ना कर दे, जो इसकी रूट्स हैं ना उनको मजबूत रखने के लिए हाइड करेगा। अगर कुछ अपना पास्ट हाइड भी करता है, अगर ये कुछ बातों पे आपसे ऐसा बिहेव करता है कि नहीं चाह रहा बताना, तो आप इससे मत पूछिएगा, क्योंकि ये चाहेगा आप लोग की भी जो स्टेबिलिटी है वो वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, ठीक है। ये बुनियाद स्ट्रांग करेगा, वर्क करना चाहेगा ये पर्सन इस रिलेशनशिप पे। कुछ स्टार्ट हो रहा है, कुछ एंड हो चुका है आपकी लाइफ में, कुछ न्यू फेज स्टार्ट हो रहा है, बैलेंस है, स्टेबिलिटी है, आपको सेलिब्रेशन करने का मौका मिल सकता है अपनी लाइफ में, अपनी फैमिली में, अपने इर्द गिर्द में, जो आपके प्यारे हैं, जो वो आपके साथ खुश हैं, ठीक है। ये फैमिली इन्वॉल्वमेंट वाली मैरिज भी हो सकती है कि फैमिली की तरफ से हो रही है, फैमिली करवा रही है, तो ये वो वाली भी मैरिज हो सकती है जिसमें आप भी खुश हैं, इस पर्सन की फैमिली भी खुश है, सब खुश हैं, ठीक है। हम्म ट्रांसफॉर्मेशन है आपकी लव लाइफ में, एक ट्रांसफॉर्मेशन है। अगर पास्ट में आपने जिस तरीके की अपनी ज़िंदगी देखी है, अपनी लव लाइफ देखी है, आप उससे डिफरेंट सिनेरियो देखने वाले हैं अपनी लव लाइफ में। जो आपने फेस कर लिया अपनी लव लाइफ में, जिस तरीके का पर्सन, जिस तरीके का बिहेवियर, लोगों का नेचर, जिस तरीके से लोगों ने आपको ट्रीट करा, बिल्कुल ही उसके बरक्स चीज़ें आपके होंगे आपकी लाइफ में, ठीक है। ऐसा हो सकता है जो पर्सन आ रहा है आपसे दूर रहता हो, डिस्टेंस हो आप लोगों के बीच, आप लोग इतना आसानी से जैसे डिस्टेंस मतलब मिलना मिलाना ना हो, डिस्टेंस ऐसे हो, ठीक है। अदर कंट्री हो सकती है, या तो ऐसा हो सकता है कि आप लोग एक ही सिटी में हैं, या तो अननोन भी हो सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है आप लोग एक सिटी में हैं, फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स हो सकते हैं एक दूसरे के, लेकिन मिले बहुत टाइम से नहीं है, कोई डिस्टेंस भी हो सकता है, ठीक है, किसी भी तरीके का। हम्म, यहाँ पे मैरिज इन्वॉल्व है, ten of pentacle, four of wands and the hierophant. यहाँ पे मैरिज इन्वॉल्व है, जो भी जो भी सिचुएशन आपकी लाइफ लव लाइफ में स्टार्ट होने वाली है वो मैरिज को लीड करेगी, स्टेबिलिटी को लीड करेगी, ग्राउंडेड एनर्जी को लीड करेगी, ठीक है। हम्म, आपके ऊपर आपको ऐसा हो सकता है कि आपके हाथ में डिसीजन हो कि आपने दिस वे दैट वे कौन सा आपको रास्ता चूज करना है, ठीक है, आपको क्या चूज करना है, आपको किस तरफ मूव करना है, आपको चूज करना पड़ेगा, चॉइसेस आ रही हैं आपके सामने, ठीक है। आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे, आगे बढ़ना चाहेंगे या नहीं, आपके ऊपर डिपेंड करेगा, डिसीजन आपके हाथ में रहने वाला है इस चीज़ का।
हम्म, इस लव लाइफ का, इस इस लव रिलेशनशिप का, जो भी आपकी लव लाइफ में एक न्यू बिगनिंग आ रही है, एक न्यू स्टार्ट आ रहा है, उसका जो कम्प्लीटली जो डिसीजन मेकिंग होगी वो आपके हाथ में रहेगी। आपके पास ऐसा भी हो सकता है दो लवर्स हों, ठीक है, आपको चॉइसेस मिल जाएं कि आपको किसी पास वाले को चूज़ करना है या जो न्यू एंटर कर रहा है उसको चूज़ करना है, ठीक है। या तो ये भी हो सकता है कि अब आप कोई पास वाला ये हो सकता है कि आप पास वाले की जो जितने भी आपके साथ पास्ट में इस पर्सन ने किया आप उसको भूलने को तैयार हैं, ये पर्सन कुछ आपको स्टेबिलिटी भी ऑफर कर सकता है, ठीक है। शायद आप जिस पर्सन का वेट कर रहे हैं ये वही पर्सन आपकी लाइफ में एंटर करे और स्टेबिलिटी दे, लेकिन अब इस पॉइंट पर आकर बात रुकेगी कि आप पास्ट को कम्प्लीटली let go करें, पास्ट पे बात ना करें। कुछ मुझे कोई पास्ट हाइड करता हुआ भी नज़र आ रहा है, ठीक है। जो भी पास्ट में हुआ, जो भी पास्ट सिचुएशन रही, उसको छुपाना चाहता है, क्योंकि जो अभी प्रेजेंट टाइम है वो डिस्टर्ब ना हो उस पास्ट की वजह से, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या चूज़ करेंगे, ठीक है। आप ना आप अपना पीस चूज़ करेंगे, क्या चूज़ करेंगे, या पास्ट को बार बार डिस्कस करना चूज़ करेंगे, ठीक है। तो बहुत सारे लोग रीडिंग देखते हैं तो किसी के लिए पास्ट आ रहा है और किसी के लिए न्यू होगा और किसी के लिए पास्ट भी होगा। चॉइसेस आपके सामने बनने वाली हैं। आपकी लव लाइफ का अल्टीमेटली रिजल्ट मतलब कि अब आप खुद इस, इस अपनी लव लाइफ का बनाने वाले हैं, ठीक है। डिसीजन मेकिंग आपके हाथ में होने वाली है, जो रिजल्ट होगा वो आपकी मर्जी का होगा, अब वो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। क्योंकि जो कार्मिक सिचुएशंस थी वो आपकी, आपने उनको देखा है अपनी ज़िंदगी में, अपने आप को ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ आप लेकर आए हैं, तो जो आपने फेस करा उसके बाद डिसीजन भी आपके ही हाथ में आने वाला है, ठीक है। लेकिन आप खुश होंगे, अपनी खुशी से जो आप चूज़ करेंगे आपको वो आ, वो डोर्स ओपन हो जाएंगे आपके लिए। आपकी मैनिफेस्टेशन यही होगी, आपकी जो जस्टिस होगा वो यही होगा, जो आप चूज़ करेंगे वो आपके लिए, आप उसमें खुश होंगे। जो भी आप अपनी लव लाइफ में जो नेक्स्ट स्टेज पे जाने वाले हैं, जो एक नेक्स्ट आपकी लाइफ का फेज स्टार्ट होने वाला है, उसमें हैप्पी हैं आप, उसमें स्टेबल हैं, बैलेंस हैं, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप को देख रहे हैं, स्टेबिलिटी को देख रहे हैं। लेकिन लव लाइफ में चॉइसेस जो होंगी वो आपके हाथ में होंगी, चूज़ आपको करना होगा, ठीक है। हम्म एक न्यू बिगनिंग होने वाली है यहाँ पे। सन का कार्ड है, लवर का कार्ड है और चैरियट का कार्ड है, ठीक है। ब्लैक एंड वाइट सिचुएशन होगी, लेकिन यहाँ पर बस आपको, आप जो भी चूज़ करें बहुत सोच समझ कर चूज़ करिएगा और लॉन्ग टर्म बेस पे होगा। जो भी जो भी चॉइस होगी आपकी लॉन्ग टर्म तक रहेगी, वो डिसीजन मेकिंग आपको आपके साथ लॉन्ग टर्म तक रहने वाला है, ठीक है। न्यू बिगनिंग है, न्यू स्टार्ट है। पास्ट की सारी चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, पास्ट के टावर मोमेंट, पास्ट की चीज़ें ख़त्म हो रही हैं। किसी स्ट्रांगली यहाँ पे किसी किसी के लिए पास्ट भी हो सकता है, क्योंकि जब ये न्यू बिगनिंग आपकी तरफ आ रही, किसी पास्ट को, पास्ट थॉट आपके माइंड में है, आप किसी पास्ट सिचुएशन को, किसी पास्ट टावर मोमेंट को सोचते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन आपको कम्प्लीटली पास्ट let go करना पड़ेगा। अगर आप रिलेशनशिप में एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू फेज में कदम रखना चाहते हैं, तो आप लोग के बीच एक ये जो एक एक डिस्टेंस है ना, ये हील कर रहा है आपको।
एक नए रिलेशनशिप में जाने से भी पहले, एक एक न्यू कनेक्शन बनाने से भी पहले इंसान को जो है ना हीलिंग ज़रूरी होती है। आप किसी एक रिश्ते से भागने के लिए उसकी याद ना आए, आप किसी और रिलेशनशिप में या किसी और रिश्ते में कूद नहीं सकते जब तक आप उससे हील ना हो जाए, वरना आप उस रिश्ते में होते हुए भी नहीं होते। आप पास्ट को कहीं ना कहीं सोचते रहते हैं, आप उन्हीं उन्हीं की यादों में उसी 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 सब में आप मगन रहते हैं, कभी आपको मौका मिलता है तो वहीं खो जाते हैं आप उन्हीं सोचों में जाकर। तो हीलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, चाहे आप इसी पर्सन के साथ अपने पास्ट के साथ एक न्यू फेज में जाएं तो हीलिंग ज़रूरी है, पास्ट को let go करना ज़रूरी है। अगर इस पर्सन को छोड़कर भी आप पास्ट वाले पर्सन को भी छोड़कर भी किसी न्यू पर्सन के साथ एंटर कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको हीलिंग ज़रूरी है, ठीक है। हीलिंग रिक्वायर्ड दोनों सिचुएशन में रहती है। आप सोचते हुए नजर आ रहे हैं किसी पास्ट सिनेरियो को बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, न्यू बिगनिंग करते हुए थोड़ा सा आप घबरा रहे हैं, ठीक है। अपनी लाइफ में न्यू बिगनिंग की तरफ जाने से पहले अपने पास्ट के ऊपर ज़रा नज़र डालते हुए मुझे आप ज़रूर नज़र आ रहे हैं, ठीक है। एक न्यू बिगनिंग जो आपकी लाइफ में आपको जो मिल रही है, आप मैनिफेस्ट तो न्यू बिगनिंग कर रहे थे लेकिन बहुत हार्ट ब्रोकन एनर्जी से, ठीक है। अकेले हैं, साइलेंट हैं, हीलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अपने आप को हील करें, स्ट्रांगली हील करें। जब तक आप हील नहीं करेंगे ना, वो चीज़ आपको वो खुशी नहीं दे सकेगी जो खुशी आप पाना चाह रहे हैं। उस लव लाइफ में शुरू होने से पहले आप अपने आप को डिस्टर्ब मत सोचें, कंप्लीटली हील करें, कंप्लीटली let go करें, जो हो गया वो हो गया, ठीक है। अगर पास्ट वाले पर्सन की गलतियां नहीं भूली जानी तो पर्सन को भूल जाएं, ठीक है। अगर गलतियां भूल सकते हैं तो फिर उस पर्सन को आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। हम्म, कोई आ रहा है आपकी तरफ, ठीक है, कोई आपकी तरफ अप्रोच लेकर आ रहा है, कोई पर्सन आपके साथ कनेक्ट करने आ रहा है, कोई ज़्यादा बहुत ज़्यादा पैशनेटिव पर्सन लग रहा है मुझे ये। हम्म, कोई आपको सिंगल इंडिपेंडेंट देखकर आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहा है, अट्रैक्टिव एनर्जी में ये पर्सन, जैसे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट, एक अट्रैक्शन इस पर्सन को आपकी तरफ फील हो रही है। आप सिंगल हैं, इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन आप काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं, आप रिलेशनशिप को लेकर बहुत ज़्यादा जैसे ब्लैंक हो जाते हैं। कभी कभी भी कोई कोई न्यू रिलेशनशिप या रिलेशनशिप की बात होती है, आपको ऐसा लगता है रिलेशनशिप आप जैसे इंसान के लिए नहीं बने, या तो आप बहुत ज़्यादा ब्लैंक हो जाते हैं, पजल हो जाते हैं, आपको एक फ्रस्ट्रेशन सी रहती है कि आपने, क्योंकि आपसे आपने मेहनत बहुत ज़्यादा करी है, आपको जो मिलना चाहिए था वो मिला नहीं है, ठीक है। आप एक उलझन का शिकार हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा किसी उलझन में चले जाते हैं आप। हम्म, मुझे आपकी तरफ लोग इंटरेस्ट लेते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। जितना आप खुद को रिजर्व रखकर सिंगल इंडिपेंडेंट ग्रोथ, आपकी ग्रोथ दिन बर दिन बढ़ती जा रही है, लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है। आप जितना साइलेंट हो चुके हैं, जितना आप अपनी ग्रोथ पे ध्यान दे रहे हैं, उतना लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। मुझे एक से ज़्यादा लोग आपकी तरफ इंटरेस्ट लेते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये कहीं भी हो सकता है, कहीं सोशल मीडिया साइट्स पे आपके पास मैसेजेस आ रहे हैं, या कोई कनेक्ट करना चाह रहा है, या वैसे आप कहीं जा रहे हैं, किसी आ, किसी आप गैदरिंग को आ, मतलब कि किसी गैदरिंग में आप इनवाइटेड हैं, वहाँ जा रहे हैं तो कोई आपकी तरफ इंटरेस्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। मतलब कि कुछ लोग हैं जो अननोन भी हो सकते हैं, वो फिर भी आपके अंदर इंटरेस्ट ले रहे हैं, ठीक है।
क्योंकि आपके अंदर एक, एक जो आप अपने ऊपर वर्क कर रहे हैं ना, वो जो एक शाइन होती है उसकी, आपकी जो वाइब्रेशन की शाइन होती है, वो लोगों को समझ आती है, वो लोगों को दिखती है, ठीक है। जस्टिस की एनर्जी है, चीज़ें बैलेंस हो रही हैं, ठीक है। एक डिवाइन जस्टिस, मैंने कहा ना ये आपका डिवाइन जस्टिस है, तो आपको एक डिवाइन जस्टिस मिलना जा रहा है, एक new beginning, leap of faith. हाँ, आप किसी पास्ट सिचुएशन को कम्प्लीटली let go कर रहे हैं, एक रिस्क टेकिंग कर रहे हैं, आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में न्यू चीज़ों को एक्सप्लोर करने के लिए रेडी हो चुके हैं आप, ठीक है, मेंटली रेडी हैं। लेकिन आप किसी को अपने आप को ब्रेक करने नहीं देंगे, अपना हार्ट ब्रेक करने नहीं देंगे, किसी को आप इतना करीब नहीं आने देंगे जो आपके इमोशंस के साथ खेले। आप प्रोटेक्शन रखकर भी चल रहे हैं, खुद को प्रोटेक्ट भी कर रहे हैं साथ साथ, ठीक है। आप रिस्क टेकिंग तो कर रहे हैं, पास्ट के सिचुएशन से निकल रहे हैं, यही आपका जस्टिस है। अपने आप को बैलेंस करना चाह रहे हैं, अपने आप को आप एक राइट ट्रैक पे लाना चाह रहे हैं, लेकिन आप प्रोटेक्टिव हैं, ठीक है। एक प्रोटेक्शन के थ्रू आप आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। हम्म, पास्ट में बहुत ज़्यादा बर्डन उठाया आपने, ठीक है, पास्ट में बहुत ज़्यादा बर्डन उठाया। आपको आने वाले टाइम में एक बैलेंस रिलेशनशिप देखने को मिलने वाला है, जो बहुत ज़्यादा एक टू ऑफ कप्स की एनर्जी, जो बैलेंस कनेक्शन आपको अ, देखने को मिलेगा अपनी लव लाइफ में। हम्म, आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है, ठीक है, आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि आप क्या चीज़ चूज़ कर रहे हैं। आप बहुत ज़्यादा मतलब कि पास्ट की वजह से या पास्ट जो भी सर्कमटेंसेस रहे, जो भी सिचुएशंस रही जिसमें आप थे, आपको आपके राइट, आपको आपका हक नहीं मिला, आपको राइट नहीं मिला आपका, ठीक है। तो आप थोड़े से प्रोटेक्ट, खुद को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अपने हार्ट ट्रैक को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अपने इमोशंस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, किसी को भी जाहिर नहीं कराना चाहते। आप इमोशनली टूटे हुए हैं, आपको ऐसा लगता है वो फ़ायदा उठा सकता है, ठीक है। आप इमोशनली खुद को नहीं दिखाना चाहते कि आप आज भी कमज़ोर हैं। आप एक वॉल आपने क्रिएट कर दी, आपने वॉल एक खड़ी कर ली अपने इर्द गिर्द, आगे पीछे सब जगह, और मतलब कि आप शायद दुनिया को लग रहा है कि आप पास की चीज़ें भूल चुके हैं, आप उन सब चीज़ों से निकल चुके हैं, लेकिन आज भी आपके अंदर वो सोचें आ जाती हैं। तो कम्प्लीटली एक हीलिंग की तरफ आए, ठीक है। डिसीजन आपके हाथ में होगा, जो एक new phase, new life start होगी, उसमें आप खुश होंगे, ठीक है। उसमें ना किसी का बर्डन होगा, ना कोई, ना किसी रिश्ते को चलाने के लिए आपको किसी को चेस करना पड़ रहा होगा, ना आप किसी, ना कोई आपके माइंड में एक स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा एक स्लीपलेस नाइट होंगी आपकी जो अपने पास में देखा। तो कंप्लीट हीलिंग की तरफ आए, फिर डिसीजन मेकिंग पे डिपेंड करेगा, ठीक है। एक डिसीजन जो आपका बनेगा वो एक लॉन्ग टर्म तक रहेगा, ठीक है। ये टू ऑफ कप्स एंड ये किंग ऑफ पेंटिकल, आप एक्सेप्ट करेंगे तो आपको ये फीलिंग्स एंजॉय करने का मौका मिलेगा, ठीक है। ऐसा हो सकता है जो पर्सन आपकी तरफ आ रहा है काफ़ी डिफरेंट हो आपसे, जैसे बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अपोजिट हो आपसे, लेकिन फिर भी एक अट्रैक्शन होती है, जैसे यंग और यंग, ब्लैक एंड वाइट, फिर भी वो दोनों एक दूसरे के लिए बने, ठीक है। कंप्लीट वो एक दूसरे से ही होते हैं, चाहे कितना ही आप बोल दें कलर इसका ब्लैक है और इसका वाइट है, लेकिन वो बनते एक दूसरे के लिए हैं, वो कंप्लीट भी एक दूसरे से ही होते हैं। तो कोई ऐसा पर्सन हो सकता है जिसको आप कंप्लीट कर रहे हैं और जिसको आप कंप्लीट कर रहे हो और उसको भी वो आपको कंप्लीट कर रहा है, ठीक है।
ओह, डिस्टेंस है यहाँ पर, जो भी पर्सन है डिस्टेंस है, अभी फ़िलहाल डिस्टेंस है, आप कम्युनिकेट नहीं कर रहे उस पर्सन से। अगर आपको लग रहा है आप अभी किसी से बात करें तो ये वही पर्सन हो सकता है जो लॉन्ग टर्म का है, नहीं, उसके साथ अभी कोई डिस्टेंस है आपका, ठीक है, वो कोई दूर है। हम्म, कौन हो सकता है ये पर्सन जो आपकी तरफ मूव कर रहा है? आप 80% हील हैं, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा अपने आप को और बैलेंस करें ना, चीज़ों को सोचना बंद कर दें, आप काफ़ी हद तक हील हो चुके हैं। ये वो लोग हैं जो रह रह कर याद नहीं कर रहे पास्ट वाले पर्सन को, जो उनसे बेताब नहीं है बात करने के लिए, जो एक अभी भी एक नीडी नहीं है, ठीक है। ये वो लोग नहीं है, ये जो उन लोगों की रीडिंग नहीं है जो अभी तक बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा इंतज़ार में लगे हुए हैं, ठीक है। टावर कुछ सडन होने वाला है आपकी लाइफ में, ठीक है। यहाँ पे टावर की एनर्जी कुछ सडन अनएक्सपेक्टेड होगा, बहुत अनएक्सपेक्टेड है आपकी लाइफ में जो इवेंट होगा ये अनएक्सपेक्टेड होगा। हम्म, टेन ऑफ पेंटिकल, भाई आपको मैरिज ऑफर मिलेगा जो भी एक आपकी लाइफ में। Fool, two of cups and the sun, कुछ अनएक्सपेक्टेड आपकी लाइफ में होने वाला है, ठीक है। अनएक्सपेक्टेड वे में आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। आप पास्ट सिचुएशन से आगे की तरफ, इस नेगेटिव सिचुएशन से आप किसी पास्ट जो भी आपकी लाइफ है आप उससे मूव ऑन कर रहे हैं। आप अपनी जैसे ड्रीम लाइफ जो थी ना, आप उसको, आपको वो मौका मिलेगा उस लाइफ को जीने का। कोल्ड वे में आप इतना बहुत प्रैक्टिकल आपका माइंडसेट हुआ हुआ है इस वक्त। आप इस वक्त इस बात को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्टेड भी हैं आप, सडन होगा, खुद को प्रोटेक्ट करके चल रहे हैं आप, ठीक है। आपने जो जो कुछ भी अपनी लाइफ में देख लिया उसके बाद खुद को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, लेकिन जब आपने होप आपने लूज कर दिए कि आप वो कभी भी आपके ड्रीम्स पूरे हो सकेंगे, वो ड्रीम्स पूरे होंगे जो आपने कभी देखे थे, ठीक है। जिस तरीके से ज़िंदगी आपने अपनी लव लाइफ चाही थी, वो चीज़ें आपकी लाइफ में सडन आपके लिए अनएक्सपेक्टेड वे में आपकी ज़िंदगी में आएंगी। एक जो न्यू बिगनिंग है वो बहुत ज़्यादा सडन आपको देखने को मिलेगी, लेकिन आप कोल्ड हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा कोल्ड, ब्लंट, काफ़ी ज़्यादा के सिर्फ आप बहुत प्रैक्टिकल पर्सन की तरह दिख रहे हैं। अगर आप पास में उत-, जित-, जितने इमोशंस आपने अपनी ज़िंदगी में अपने रखे हैं ना अपनी लव लाइफ को लेकर, उतने ही कोल्ड नज़र आ रहे हैं। कोई एक्साइटमेंट नहीं नज़र आ रही मुझे आपकी, आपकी, आपकी पर्सनैलिटी में, आपकी सोच में, अपनी लव लाइफ को लेकर, अपनी मैरिज को लेकर, अपनी शादी को लेकर, अपनी सिचुएशन को लेकर, जो आपके ड्रीम्स थे उनको लेकर, ठीक है। जब बिल्कुल होप ख़त्म हो चुकी है वो ज-, उस वक्त वो चीज़ें आपकी लाइफ में होने वाली हैं, ठीक है। जब बिल्कुल होपलेस हो चुके हैं, ये चीज़ें उस वक्त होंगी जब आपको होप ही नहीं होगी कि इस सिचुएशन बनेगी या नहीं बनेगी। डेस्टिनी, ये वही है डिवाइन टाइमिंग, ठीक है। जो हम्म, कहीं से आपने इमोशनली वॉक अवे करा है, कहीं से इमोशनली आप आ, आगे बढ़ गए, अपने, अपने बैलेंस के लिए आपने कहीं से किसी सिचुएशन से आपने आ, आप मूव ऑन करा है आपने, ठीक है। विजडम, अपने विजडम की वजह से आपने कहीं से मूव ऑन करा है, ठीक है। हम्म, कहीं बहुत ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन थी, आपको, आपको इल्यूजन्स थे, आपको नहीं पता था वहाँ फ्यूचर बनेगा नहीं बनेगा, लेकिन आप बहुत टाइम से वहाँ बने हुए थे, अपने आप को आपने इन्वेस्ट करा हुआ था, बहुत टाइम से आप वेटिंग एनर्जी पे थे, ठीक है। बहुत टाइम आप अपसेट रहे हैं, बहुत टाइम आप इमोशनली ड्रेन होते रहे हैं, आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा आपको लो फील करी है, आपने अपने आप को लो फील करते रहे हैं, ठीक है। आपको वहाँ वो नहीं, मतलब कि वो इमोशंस की जो एक फुलफिलमेंट होती है ना एक इंसान के लिए, जो इमोशनल पर्सन होता है उसके लिए हैप्पीनेस ही एक उसका फ्यूल होता है, ठीक है। जब वो कम्प्लीटली अपने उसकी लाइफ में वो हैप्पीनेस होती है, वो सब कुछ कर रहा होता है, लेकिन जितना उसका इमोशनल साइड उसका डैमेज होता है उतना वो ड्रेन फील कर रहा होता है, ठीक है। तो किसी सिचुएशन ने आपको इमोशनली बहुत ज़्यादा ड्रेन किया है, तो आप अपने आप को बैलेंस करने के लिए कोई सिचुएशन आपने लेट गो करी है अपनी अवेकनिंग की वजह से, अपने विजडम की वजह से, कि अब कोई फ़ायदा नहीं है सिचुएशन का वेट करने का, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला, आप और कितनी देर भी इंतज़ार कर लेंगे, यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला। आपने अपने आप को चूज़ करा है, आपने अपने आप को बैलेंस करने के लिए अपने अपनी जो एनर्जीज हैं उनको होल्ड बैक करना सीखा है, उनको बैलेंस करना सीखा है खुद अकेले में। पहले आपको किसी और के ऊपर यकीन था कोई आएगा अपनी गलती को एक्सेप्ट करेगा और आपको वो वैल्यू और वो वर्थ देगा, लेकिन अब आपको नहीं है ऐसा, ठीक है। आपको लगता है आपको अपना बैलेंस खुद करना है, आप किसी इंसान के ऊपर डिपेंड नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस रीडिंग को यहीं पर रखूंगी। रीडिंग अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। एनर्जी एक्सचेंज के लिए लाइक का बटन दबाना मत भूलें और INSTAGRAM को फॉलो करें। Thank you.